Hello, welcome to Ken Studies. CAPF AC 2022 के जो भी एस्पिरेंट्स हैं, तो हिंदी माध्यम वाले बहुत बेचैन थे, तो हमने आ, ये बोला था उनको कि ठीक है, हम हिंदी माध्यम वाले के लिए भी वीडियो बनाएंगे। तो ये हमने भाग 1 इसमें लिखा इस वजह से कि इस सीरीज में हम कई वीडियो बनाएंगे। एक में ऑब्वियसली है मैं छोटे-छोटे पार्ट्स को करके कई सारे प्रोवाइड कराऊंगा, कई सारी चीजें उसमें आपको बताऊंगा। लेकिन एक चीज ध्यान रखना कि हमेशा जब भी तैयारी करो, जो भी चीज का एग्जाम का आप प्रिपरेशन कर रहे हो, सबसे पहले अपने आप से कुछ प्रश्न पूछना है। ऑब्वियसली हम इस सारे चीजों में डिस्कस करेंगे। आ, कुछ का डिमांड था कि जो भी है स्ट्रेटजी, बुक लिस्ट और ये सारी हम धीरे धीरे करके, ये एक में पॉसिबल नहीं है। मैं सबसे पहले इस वीडियो में आपको आपसे कुछ प्रश्न करने की कोशिश करूंगा और ये आंसर आप हमें नहीं बताना, ये आप अपने आप से पूछोगे। कुछ जो प्रश्न हम उठा रहे हैं उठाएंगे इसमें, उसको अपने आप से पूछोगे और अपने आप से आंसर करो। कुछ ये कैंडिडेट होते हैं, जैसे अभी रिसेंटली कल का ही एक मैसेज था, मैं उसको पढ़ करके आपको बताता हूं कि मुझे इंग्लिश राइटिंग कुछ नहीं, मैं हिंदी मीडियम स्टूडेंट, क्या करूं, गिव अप कर दूं, प्लीज रिप्लाई। जस्ट इमेजिन करो, मैं समझता हूं कि AssistantCommandant के जो भी exam 2022 में देंगे तो या तो ग्रेजुएशन कर चुके हैं या ग्रेजुएशन फाइनल ईयर में है और उनका रिजल्ट जो भी है 2022 में ही किसी टाइम आएगा। अब आप हिंदी माध्यम के स्टूडेंट हो और दो लाइन आपको हिंदी लिखना नहीं आ रहा है और आप ये सोच रहे हो और अपने लाइफ में आप 20 इयर्स मिनिमम अपने साथ जिए हो और आप मेरे से पूछ रहे हो, जबकि मैं आपको पर्सनली जान भी नहीं रहा हूं कि प्लीज रिप्लाई करो कि मैं गिव अप कर दूं या नहीं। तो ये आप अपने आप से, मैंने मैं कहता हूं ना कि अपने आप से पूछो। यदि आपको लगता है कि आप एकदम बेकार हैं, आप कुछ नहीं कर सकते तो गिव अप कर सकते हो, लेकिन आपको लगता है कि हम मेहनत कर सकते हैं तो आप उस चीज को करो। और मैं जान रहा हूं पर्सनली, और आप अपने आसपास देखो, हिंदी माध्यम के स्टूडेंट भी हर साल क्वालिफाई कर रहे हैं। मैं ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट को जान रहा हूं जो हिंदी माध्यम से थे और उन्होंने क्वालिफाई किया। बहुत सारे ऐसे हैं, for example Prabhat Kumar Singh obviously training के लिए अभी गए। फिर और मैं देख रहा हूं रक्षाराम मिश्रा ट्रेनिंग कंप्लीट कर दी लिए, ठीक है। फिर अजय सोनकर ट्रेनिंग कंप्लीट कर लिए, हिंदी माध्यम के student. N number of students ऐसे हैं जो हिंदी माध्यम से भी कंप्लीट करते हैं। मैं कुछ पर्सनली ऐसे लोगों को, मैं मेरे फ्रेंड्स ही वो हैं, हिंदी माध्यम से होते हुए क्वालिफाई किए हमारे साथ भी और कुछ हमारे बाद भी ऑब्वियसली कुछ का अनफॉर्चुनेट रीजन के कारण मेडिकल एक्चुअली फिजिकल में इंजरी हो गया तो वो नहीं कर पाए। कुछ लोग हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स थे और मैं इंग्लिश माध्यम का होने के बाद मेरे से ज़्यादा उन्होंने Paper 2 में मार्क्स लाया। तो ये कैसे पॉसिबल? उन्होंने ये चीज़ नहीं किया कि मैं गिव अप कर दूं। और आ, हमेशा ध्यान रखो कि कोई भी हो, टेंथ क्लास में तो आपने इंग्लिश पढ़ी या ना पढ़ी। मैं समझता हूं बिहार बोर्ड को सबसे इनफैक्ट बिहार एजुकेशन के मामले में देश में सबसे पिछड़ा हुआ राज्य है। This is truth. क्यों? क्योंकि अभी लिटरेसी रेट कम है। यस, दिस इज ट्रू कि नंबर ऑफ ग्रेजुएट बिहार में केरल से अधिक है। क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है। और आ, ऐसा नहीं है कि लोग नहीं जानते हैं, चीजों को जानते हैं, लेकिन कभी भी उस लेवल से, एंगल से कोशिश नहीं करते हैं। तो आप जब भी तैयारी स्टार्ट कर रहे हो तो अपने आप से कुछ प्रश्न पूछो कि क्या आपने टेंथ पास किया है, और टेंथ पास किया है तो क्या आपने मेहनत से किया है? ये प्रश्न सबसे पहले पूछो कि टेंथ पास हो, ऑब्वियसली आप हो, टेंथ अपनी मेहनत से किए हो, उसमें इंग्लिश कोई सब्जेक्ट था? आप अभी भी यदि ऐसा लगता है तो आप टेंथ क्लास का बोर्ड का जो भी एग्जाम, या तो आप अपने स्टेट बोर्ड से होगे या सीबीएसई बोर्ड से होगे या आईसीएसई बोर्ड से होगे, किसी भी बोर्ड से हो, आप अपने बोर्ड में देखो कि क्या एक इंग्लिश का पेपर था और वो टेंथ क्लास का पेपर लो जो स्टूडेंट एग्जाम दे रहे हैं। आप क्या टेंथ के पेपर को सोल्व कर पा रहे हो? यदि सोल्व कर पा रहे हो तो नो डाउट आप इस एग्जाम में भी कर सकते हो। जब हर वो सब्जेक्ट है जितने भी आप अपना जो AssistantCommandant का ग्रामर है और जो टेंथ क्लास के बच्चे पढ़ रहे हैं उनके ग्रामर को देखना, या ट्वेल्थ क्लास के बच्चे जो पढ़ रहे हैं उनके ग्रामर को देखना, जो उनके बोर्ड में एग्जाम होते हैं उसके ग्रामर को देखना, मैं समझता हूं कि उससे अधिक नहीं पूछा जाता है। ठीक है। और कोई भी फॉर एग्जाम्पल आप अपने आप से पूछो, क्या हिंदी में आप कंफर्टेबल हो? हिंदी आप इतने दिन से पढ़ रहे हो, ऑब्वियसली आपको लगता है कि हिंदी माध्यम, तो हिंदी माध्यम में भी मैं देखता हूं कि चार लाइन आप सही से ये नहीं, और यदि आप चार लाइन हिंदी में लिख सकते हो सही से, तो बिलीव मी, भरोसा आप हम पर करो कि आप इंग्लिश माध्यम में भी लिख सकते हो। Paper 1 जो है आपका AssistantCommandant का, Paper 1 में क्या क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश मीडियम में अलग-अलग होते हैं? ये क्वेश्चन अपने आप से पूछना। आंसर इसका यही है कि हिंदी मीडियम में जो क्वेश्चन होते हैं वही इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चन होते हैं। आपको सेम क्वेश्चन हिंदी में भी दिया रहता है और इंग्लिश में भी दिया रहता है। तो मैं समझता हूं कि ये 250 नंबर जो है उसमें आपको लैंग्वेज का कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो उसमें हिंदी दोनों के लिए, हिंदी में भी सेम क्वेश्चन है, इंग्लिश के लिए भी सेम क्वेश्चन है। 80 नंबर का जो आपका।
ऐसे है Paper 2 में, वो आप अपने लैंग्वेज में उसको तो सही से लिख सकते हो। हाँ, अब 80 में से 80 किसी को नहीं आएगा, लेकिन आप ये आप में है कैपेबिलिटी कि 80 में से ये 40 ला सको। यदि 40 ला सकते हो 80 में से, मैं 50% जस्ट कर रहा हूँ, 80 में से बहुत सारे हैं जो 50 तक लाते हैं, 52, 55 भी लाते हैं, लेकिन अपने आप से पूछो कि क्या 80 में से 40 मार्क्स लाने की ये क्षमता है आप में? तो अब जस्ट इमेजिन करो, अभी सीआईएसएफ का एलडीसी का एग्जाम होने वाला है जो 2022 का, उसमें मैं कुछ कैंडिडेट को जिनको पर्सनली गाइड किया, फॉर एग्जांपल एक कैंडिडेट जो इंटरव्यू में ऑब्वियसली इंटरव्यू उन्होंने दिया, रिटन क्वालिफाई किया, लेकिन उनका लास्ट ऑब्वियसली उसमें 3 अटेम्प्ट्स मिलते हैं, उसमें ऑब्वियसली एलडीसी में limited departmental examination. Just imagine करो, एक स्टूडेंट 2006 में सीआईएसएफ को ज्वाइन करता है एज ए कांस्टेबल के तौर पे, और वहीं रह करके पार्ट टाइम में ग्रेजुएशन करता है। अब सोचो एक कांस्टेबल की हालत क्या होती है। कांस्टेबल है, धीरे धीरे करके वो ग्रेजुएशन करता है, उसके बाद अपना वो डिपार्टमेंटल एग्जाम दे करके एसआई बन जाता है, उसके बाद कंटिन्यूअस मैरिड है, बीवी है, बच्चे हैं, ड्यूटी पूरा आप कर रहे हो, उसके बावजूद भी वो प्रिपरेशन, और जीवन भर हमेशा हिंदी माध्यम से पढ़ा, सारी चीजें पढ़ाई हिंदी माध्यम से की, पार्ट टाइम कोई भी ग्रेजुएशन कर रहा है, जॉब होते हुए, नौकरी हो, अ, करते हुए और फैमिली लाइफ जीते हुए, वो कैंडिडेट भी किसी ढंग से सीख करके जितना हो सकता है कर सकता है। क्या आप अपने आप से पूछो, और ये प्रैक्टिकल है, और वो कैंडिडेट ऑब्वियसली लंबे समय से मुझे इस बार शायद बहुत खुशी होती मैं उनके बारे में शेयर कर पाता, अनफॉर्चुनेटली कुछ नंबर से फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ, क्योंकि इस बार कट ऑफ ऑब्वियसली है, हर कैंडिडेट अपने लेवल से अधिक से अधिक पुश करना चाहता है। कट ऑफ क्यों ज़्यादा जा रहा है कि लोग कैंडिडेट, अच्छे कैंडिडेट आ रहे हैं, और जो सिंपल कैंडिडेट भी हैं, जो जिन कैंडिडेट को एवरेज आप मानते हैं, वो कैंडिडेट भी मेहनत कर रहे हैं। उसने कभी एक तरह से निगेटिव नहीं सोचा कि क्या होगा नहीं होगा, जितना हो सकता था उसने कोशिश की, जहां से भी हो सकता था एन के एन प्रकार एन सीखने की कोशिश करता था कि किसी ने ये बताया उस चीज को लर्न करने के लिए तैयार है। क्या आप दिन भर मजदूरी करते हैं और शाम में फिर पढ़ाई करते हैं, ऐसी स्थिति है? या फिर आ, उस सिचुएशन में है कि जहां दिन भर आप पंक्चर साइकिल के दुकान में बनाते हो, एक साइकिल की दुकान में पंक्चर बनाने वाला आदमी आईएएस बन रहा है, क्या आपकी उस स्थिति उससे बुरी है? तो बेचारगी मैं यही ऑब्वियसली है, आ, मैंने ऑलरेडी बताया कि मैं इसमें इसको सीरीज में पार्ट वाइज हम इसमें करेंगे, कई पार्ट में ये करेंगे। जो बुक लिस्ट है, स्ट्रेटजी, बहुत सारी चीजें हैं, कुछ क्वेश्चंस के डिस्कशन जो होंगे वो सारे हम करने की इसमें कोशिश करेंगे। कुछ क्वेश्चंस भी आपको हम कमिंग डेज में, पहले हमारे सिलेबस कमिंग जो पार्ट होंगे उसमें सिलेबस सपोज डिस्कस करेंगे, फिर हम उसमें से बुक लिस्ट आपको हिंदी में डिस्कस करेंगे। अब फॉर एग्जाम्पल बुक लिस्ट हमने इंग्लिश में प्रोवाइड किया हुआ है, क्या आप इंग्लिश में बुक लिस्ट जो है क्या उसका हिंदी भी आप नहीं समझ पा रहे हो? ये अपने आप से प्रश्न पूछो, ये मेरे से बताने की जरूरत नहीं है। जो लोग को लगता है क्या आप उस इंग्लिश में जो मीडियम इंग्लिश मीडियम वाला है, एनसीईआरटी की यदि बुक मैंने कोई बताया हुआ है तो क्या आप उस बुक के लिस्ट से हिंदी में उस बुक का नेम नहीं समझ पा रहे हो? यदि ये सिचुएशन है तो आपकी स्थिति बहुत बुरी है। बट स्टिल मैं कोशिश यही करूंगा, मैं करूंगा आपको कि हिंदी में वो सारे बुक का लिस्ट प्रोवाइड करा दूंगा। मैंने मल्टीपल वीडियोस में बनाए हुए हैं, बताए हुए हैं, लेकिन वो बुक का नेम इंग्लिश में दिए हुए हैं। तो सेम बुक मैं बेसिक एनसीईआरटी बोलता हूं पढ़ने के लिए, तो एनसीईआरटी में जो बुक है वो हिंदी में भी है। यदि बिपिन चंद्रा की बुक है तो इंग्लिश में है, तो वो हिंदी मीडियम में भी है। तो क्या आप इंग्लिश मीडियम के बुक के इतिहास, यदि हिस्ट्री लिखा हुआ है, modern themes in Indian history part 1, तो क्या आप उसको हिंदी में नहीं समझ पा रहे हो? मैं समझता हूं इतना आप समझ पा रहे हो। हमेशा ध्यान रखो कि कोई भी जो सेलेक्ट हो गए हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि वो तुर्रम खान थे, वो भी आप ही की तरह थे। कभी आप जिस कंडीशन से गुजर रहे हो शायद उस कंडीशन से वो भी गुजरे हुए हैं, लेकिन उन्होंने उस चीज को पॉजिटिव को, एग्जाम्पल बताता हूँ, प्रभात कुमार सिंह ऑब्वियसली उनका ठीक ठाक रैंक था 119, ये आपका 2019 में। अब वो जब इंटरव्यू में गए तो इंटरव्यू बोर्ड में पूछा कि इंटरव्यू के लिए, तो इन्होंने बोला कि देखो सर, मैं जो बेसिक्स मेरा है वो हिंदी में है, यानी कि मैं अपनी दिल की बात जो है सही से हिंदी में प्रेजेंट कर सकता हूँ। तो इंटरव्यू बोर्ड में बोला कि नहीं, अभी दिल की बात रहने दीजिए, आप इंग्लिश में ही हमसे बात कीजिए। तो ऑब्वियसली है कि even if he was mentally prepared कि मैं हिंदी में इंटरव्यू देने वाला हूँ, अब बोर्ड ने वहां बोला कि यस इंग्लिश में आपको करना है, ये ही वॉज डूइंग। एक धीरे धीरे करके इलाहाबाद में रह करके उन्होंने ये किया। अजय सोनकर हिंदी मीडियम का स्टूडेंट, अब उसी के कुछ स्टूडेंट और मेरे से जुड़े अजय सोनकर के, वो हिंदी मीडियम से उसने किया, यस जैसे भी हो सकता है सीख सकता था, उसने ट्रेनिंग भी कंप्लीट कर ली। और इन नंबर ऑफ हमारे साथी हमारे बैच में बहुत सारे लोग थे जो ऑलरेडी जॉब भी कर चुके थे, उसके बाद भी ट्रेनिंग में भी गए तो डिफिकल्टी उनसे उनको होती थी, लेकिन कभी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। बिलीव मी, सब आप ये आपको प्रॉब्लम लग रहा है तो ट्रेनिंग में 12 महीने जो होती है वो नर्क से कम नहीं होती है। सुबह 5 बजे उठना, फिजिकल एक्सरसाइज करना, रनिंग करना, ड्रिल करना, इंजुरी हो गया या कुछ हो गया, उसके बाद क्लास अटेंड करना, उसमें आपको सीआरपीसी, आईपीसी, यानी चार साल में इधर जो पढ़ रहे हो वो एक साल में एग्जाम भी पास करना है, ड्रिल भी का देना है, और जब तब आपको डिस्टरबेंस भी, कभी है नौ साढ़े नौ बजे आपको लाइट ऑफ कर देना। हमारे टाइम में ये सिचुएशन CAPF में चलती थी कि नाइन थर्टी का में रात में नाइन थर्टी के बाद किसी के रूम में लाइट नहीं जलते हुए होना चाहिए। अब नाइन थर्टी में सपोज आपने लाइट ऑफ कर दी कि कोई साढ़े दस बजे सपोज सो गया, अब ग्यारह बजे बिसिल बज गया कि आना है आपको, जैसे भी सोए हुए हो, यदि आपके बगल के रूम वाला कोई सोया हुआ है, अब आपका ड्यूटी है कि उसको उठा करके लाना है। ये चैलेंजेस, इस चीज को देखो। फॉर एग्जाम्पल मैं खुद अपनी लाइफ में, मैं क्लास ट्वेल्थ तक हिंदी मीडियम में पढ़ा हुआ हूँ, ठीक है। मैं खुद गांव में रह करके पढ़ा किया, फिर जैसे जैसे ऑब्वियसली है बाहर आया धीरे धीरे करके, लेकिन मैंने बारहवीं तक की अपनी पढ़ाई जो है वो हिंदी मीडियम में की। इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ कि जब आ, क्लास टेंथ तक मैं था तो एट्थ नाइन्थ टेंथ उस स्कूल में पढ़ा जहां रामधारी सिंह दिनकर, आप जानते हो राष्ट्र कवि रामधारी सिंह दिनकर, वहाँ के पहले प्रिंसिपल जब 1933 में हमारा स्कूल इस्टेब्लिश हुआ था तो उसके वो प्रथम प्रिंसिपल बनाए गए थे। तो एक तरह से हिंदी की वहाँ परंपरा है, तो सब चीज हिंदी में ही होता था। अब एक टीचर थे, वो हिंदी पढ़ाते थे, अब वो क्लास टीचर हमारा हुआ करते थे। देखो, जो हम इंजीनियरिंग कॉलेज में जाते हैं, मेडिकल कॉलेज में जाते हैं और ग्रेजुएशन के कुछ जगह जाते हैं, तो अटेंडेंस जो होता है या पोस्ट ग्रेजुएशन में हर क्लास में होता है, हर लेक्चर में अटेंडेंस होता है। लेकिन उस समय क्या अटेंडेंस का सिस्टम होता था कि फर्स्ट क्लास में, यानी जो क्लास टीचर आपके हैं, आप हर जगह देखते होंगे प्राइमरी स्कूल में यही सिस्टम होता है, तो और एट नाइन टेंथ में भी यही सिस्टम चलता था कि क्लास टीचर जो होते थे, तो सपोज कुछ लंबे समय तक हमारे जो क्लास टीचर रहे, मैं समझता हूँ कि थ्री इयर्स में टू इयर्स शायद हिंदी वाले ही सर क्लास टीचर रहे। चूंकि मैं सेक्शन ए में हुआ करता था तो अलग अलग के अलग अलग टीचर होते थे, तो मैं section A B C three section चलता था, तो सेक्शन ए में हुआ करता था। तो अब उसमें क्या करता थे, जब अटेंडेंस वो लेते थे तो उनका कहना था, वो रोल नंबर वन नहीं बोलते थे, बोलते थे क्रमांक एक। आपको बोलना होता था कि उपस्थित श्रीमान एस। अब या तो इंग्लिश मीडियम के टीचर हैं या दूसरे सब्जेक्ट के, तो आप उनके बारे में यस सर बोल सकते थे, लेकिन उनके बारे में ये ध्यान रखना पड़ता था कि जी हाँ श्रीमान या उपस्थित श्रीमान। जस्ट सोचो, मैं खुद उस बैकग्राउंड से आया हूं, लेकिन I am equally capable to write in Hindi as well as English. English में भी मैं लिख सकता हूं उतने एफिशिएंसी से, और हिंदी में भी मैं उतनी एफिशिएंसी से लिख सकता हूं। तो ये प्रॉब्लम लैंग्वेज का नहीं है, ये प्रॉब्लम आपकी मेंटेलिटी का है। आप उस चीज को कोशिश करो, आपके पास न्यूमरस एग्जाम्पल, आप हमारी बात को विश्वास मत करो, मैं हमेशा बोलता हूं कि मेरी बात को विश्वास करने की जरूरत ही नहीं है। आप एन नंबर ऑफ सोर्सेस से देखो, आज के डेट में हम आ, हमारे पास यूट्यूब से लेकर के बहुत सारे गूगल में सर्च करो हिंदी माध्यम से कौन से स्टूडेंट है, या N number of TED talk से लेकर के बहुत सारे टॉक्स जिसमें कुछ कैंडिडेट ये बोलेंगे कि यस हमने ट्वेल्थ तक या ग्रेजुएशन तक हिंदी में पढ़ाई की, या फिर हम बारहवीं तक हमेशा हिंदी में रहे, गांव में रहे, टूटे फूटे घर में रहे जहां छत चू रहा था, लेकिन फिर किसी ढंग से हम स्कॉलरशिप पे गए, इंजीनियरिंग में गए या फिर जो भी ग्रेजुएशन में गए, वहाँ हमने इंग्लिश पढ़ना स्टार्ट किया धीरे धीरे करके। बेइज्जती महसूस होती थी लेकिन हमने ये ठान लिया कि कर सकते हैं। तो आप कर सकते हो। बेसिक्स मैं यही कह रहा हूं कि टेंथ तक, मैं फिर आपसे यही चीज कहता हूं कि आप अपने आप से पूछो कि क्या आपने दसवीं परीक्षा खुद से पास करी है और दसवीं में इंग्लिश था या नहीं था, और यदि इंग्लिश था तो आप यदि एक अपने बैक में जाओ, फ्लैशबैक में जाओ और दसवीं में जो आपका स्टैंडर्ड था, जो आपका लेवल था, क्या आपका लेवल उससे गिर गया है या आपने उससे कुछ अधिक सीखा है। ग्रेजुएशन यदि आपने मेरिट से किया है तो आप उन चीजों को कर सकते हो, ठीक है। तो कहीं भी ये प्रॉब्लम ही नहीं है कि हम उन चीजों को नहीं कर सकते हैं। यस, दिस इज ट्रू कि फॉर एग्जांपल ट्वेल्थ के बाद मैंने जितनी भी चीजें करी हैं उस सारे को इंग्लिश मीडियम में करी है, लेकिन अब फॉर एग्जांपल मैंने पहले इंजीनियरिंग करी, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि एम बी ए इक्विवेलेंट, फिर उसके बाद मैंने बी ए दोबारा से बी ए करी, मुझे एक और फिलोसफी पढ़नी थी तो मैंने ग्रेजुएशन फिर से की, यानी डबल ग्रेजुएशन। फिर उसके बाद मैंने एम ए करी इकोनॉमिक्स में, फिर मैं जे आर एफ क्वालिफाई हुआ, फिर एक तरह से मैंने फिर पोस्ट ग्रेजुएशन एक गांधी एंड पीस स्टडीज में किया। तो नो डाउट मैंने सारी चीज़ों को इंग्लिश में किया, लेकिन आज भी मैं हिंदी में उतना ही कैपेबल हाँ कैपेबल हूँ। मैं एक और एग्जाम्पल बताता हूँ। मेरा कजिन एक, मैंने शायद अभी एक उसके वीडियो में, एक वीडियो में मैंने उसके बारे में जिक्र किया था, वो आईआईटी कानपुर से पीएचडी कर रहा है, एनआईटी से उसने बीटेक प्लस एमटेक किया हुआ है और आईआईटी से थ्री इयर्स हो रहे हैं, थ्री इयर्स प्लस वो पीएचडी कर रहा है। अब सोचो कि उसने अभी मैं वो किसी मीन्स स्टेट पीसीएस का जस्ट मेंस लिख रहा था, तो मैंने उससे पूछा कि तुम्हारा लैंग्वेज क्या है, तो बोला कि भैया मैं हिंदी में पेपर लिख रहा हूँ। अब जस्ट इमेजिन करो कि जो स्टूडेंट फाइव इयर्स से MTech plus BTech plus MTech five years किया, थ्री इयर्स से पीएचडी कर रहा है, यानी कि एट इयर्स से कंटिन्यूअस इंग्लिश में पढ़ रहा है, और वो मेंस बोला कि मैं हिंदी में लिख रहा हूँ। मैंने बोला ये बेवकूफ़ी करने का कारण क्या है, तो बोला देखिए ऐसा है कि जो ये पेपर है उसमें मैक्सिमम जो आर्ट्स के सब्जेक्ट हैं, ऑब्वियसली है उसने ऑप्शनल अपना साइंस का सब्जेक्ट रखा हुआ था, तो बोला कि जो जीएस है वो तो आर्ट्स वाले सब्जेक्ट हैं और आर्ट्स वाले सब्जेक्ट मैंने दसवीं के बाद, टेंथ के बाद कभी प्रॉपर तरीका से नहीं पढ़ा है, तो मैं आज भी टेंथ तक जो पढ़ा हूँ उसमें कंफर्टेबल हिंदी में ही करता हूँ। तो मैंने बोला कि ये जो फिर मेंस वाला ऑप्शनल सब्जेक्ट जो है वो तो साइंस का सब्जेक्ट है, तो बोला मैं उसको भी कवर कर लूंगा। जस्ट इमेजिन करो कि ऐसा नहीं है आप ये कहोगे कि वो तुर्रम खान आ, नहीं, उसने भी जो भी है, चाहे वो एनआईटी में एडमिशन लिया हो या आईआईटी में एडमिशन लिया हो, सेल्फ स्टडी करके, यस हाँ मैं I was there, I am there कि टू गाइड हिम कि यस ये एक चीज करो, इतना करोगे तो तुम क्वालिफाई कर जाओगे। लेकिन उसने जो भी करी सेल्फ स्टडी से, कहीं भी एक तरह से नहीं। तो आप अपने आप से पूछो कि दसवीं लेवल का आपको पूछ रहा है, आप पॉजिटिव एटीट्यूड तो रखो। कोई भी जो है कि आ, मैं बराबर ये चीज बोलता हूँ ना, ये कुछ दिन पहले भी मैंने वीडियो में एक बताया था कि यह रहीम निज संग लय, जनमत जगत न कोय, बैर प्रीति अभ्यास यस होत होत ही होत। तो कोई भी आप किसी चीज का अभ्यास करते हो, किसी से बैर दुश्मनी मोल लेते हो, किसी से आप प्रेम करते हो, ये होते होते होता है। जन्म के साथ ही कोई जो एक आप शायद फिलॉसफी जिन लोगों ने जीवन में कभी थोड़ा सा पढ़ा होगा, तो जो एक बच्चा पैदा होता है उसका जो माइंड होता है, दिमाग कहा जाता है तबुला रासा, ठीक है, तबुला रासा, तबुला रासा होता है, यानी क्लीन स्लेट उसको बोलते हैं। क्लीन स्लेट जो है एक आ, स्लेट है जिस पर आप लिखते थे बचपन में, यदि आप लोगों ने लिखा होगा पेंसिल से, वो स्लेट क्लीन है। आप उस पर क्या है, जो आप चाहो उस चीज को लिख सकते हो। तो एक जो बच्चा है, एक किड है, एक जो बच्चा पैदा हुआ है, उसका जो माइंड है तबुला रासा है, क्लीन स्लेट है। उस स्लेट पे जो भी आप लिखना चाहो लिख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अभी मैं यही कर रहा हूं, आपको 22 का देना है एग्जाम। आपका एग्जाम कब है? सेवेंथ ऑफ अगस्त को है। अभी फरवरी ऑलमोस्ट आपका बीतने वाला है। आपके पास कितने टाइम है? मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, फाइव मंथ्स आपके पास है। अब आप अपने आप से कुछ और प्रश्न पूछो। अभी वर्तमान में यदि आपका पेपर वन का टेस्ट लिया जाए तो कितने स्कोर आप डिजर्व कर सकते हो? अब ऐसा है यदि कि वर्तमान में आपसे टेस्ट लिया जाए पेपर वन का, आप hundred percent sorry hundred plus marks ला रहे हो 250 में, हंड्रेड प्लस कोई भी मार्क्स हो सकता है हंड्रेड वन ही ला रहे हो, हंड्रेड फाइव ला रहे हो, हंड्रेड फिफ्टी ला रहे हो। यदि आप पेपर वन में हंड्रेड लाने की क्षमता रख रहे हो, means you are going to qualify यदि आप राइट ट्रैक पे करते हो। ध्यान रखो कि जो एग्जाम है आपको 99.
फाइव प्लस स्टूडेंट से कम से कम आपको सही होना चाहिए। इनफैक्ट फाइनल सिलेक्शन के लिए यदि आप जनरल कैंडिडेट हो, जनरल मैं ये इस वजह से कहता हूँ कि यदि आप कोई ओबीसी कैंडिडेट है या एससी एसटी कैंडिडेट है, लेकिन यदि आप जनरल कैंडिडेट हो तो बिलीव मी फाइनल सिलेक्शन के लिए 99 पॉइंट ऑलमोस्ट 9% या 99.8% या 99.7% डिपेंडिंग ऑन की कितने सीट्स आते हैं। यदि जनरल कैंडिडेट हो तो फाइनल सिलेक्शन के लिए 99.9% या 99.8% या 99.7% लोगों से बेटर होना पड़ेगा। तो क्या आप Paper 1 में जिसमें आप कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, वो उसमें हिंदी और इंग्लिश सेम क्वेश्चन हिंदी में है, सेम क्वेश्चन इंग्लिश में है, क्या आप उसमें उस इक्वली कंफर्ट लेवल से कर सकते हो? यदि कर सकते हो तो यस यू कैन डू, आप आराम से उस चीज को करोगे, वो चीज कर सकते हो, उसमें कोई इशू ही नहीं है। ठीक है, तो आ, सारी चीजों को देखो अपने आप से। अब फॉर एग्जाम्पल मान के चलो आपको कुछ भी लगता है राइटिंग की क्या आपकी स्थिति है, क्या आपने कभी भी टेस्ट दिया अपने लाइफ टाइम में, या आप टेस्ट नहीं दिए हो तो कुछ आप टेस्ट दे सकते हो कहीं भी, या देखो या तो आप अपने किसी सीनियर को या अपने किसी फ्रेंड को कोई भी प्रीवियस ईयर, अब लगेगा कि हम टेस्ट के पेपर कहाँ से लाएँ, प्रीवियस ईयर पेपर आपके पड़े हुए हैं किसी भी आ, ये ईयर का आप डाउनलोड कर लो, यूपीएससी के वेबसाइट पे जाओ, वो फ्री अवेलेबल है। कोई भी, अब आपका कोई ऐसा फ्रेंड है जो थोड़ा जानता हो या जो क्वालिफाई कभी किया हुआ हो और आपके कॉपी को चेक कर सकता है, आप उसको पूरे तीन घंटे, सपोज Paper 2 तीन घंटे होते हैं, जिस भी आप लेवल में हो उसको लिखो ईमानदारी से। Paper 1 दो घंटे का है, आप पेपर को डाउनलोड करो, दो घंटे ईमानदारी से दो, हिंदी वाला पार्ट ही आप उसको पढ़ो और उसको सोल्व करो, और उससे अपने फ्रेंड से पूछो कि हाँ हमने ये सोल्व किया है, ये सिचुएशन है या नहीं है, तो आप हमारे पास टेस्ट लिख सकते हो, लेकिन यहाँ पे करना पड़ेगा। ऑब्वियसली है कि आ, मैं ऑलरेडी जानता हूँ कि इंडिया में मेजोरिटी ऑफ जो फैमिली है उनके पास प्रॉब्लम है, लेकिन आ, सबके पास इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है कि आप आ, कुछ पैसे पे नहीं कर सकते हो। यदि कुछ इतना ज़्यादा प्रॉब्लम है तो मैं समझता हूं कि कहीं आपको पार्ट टाइम जॉब दो घंटे के लिए कर लेना चाहिए, ताकि आप कुछ पैसे भी अर्न कर सको और अपनी पढ़ाई भी जारी रख सको, यदि आपका घर में रियली इतनी प्रॉब्लम है। लेकिन यदि इतनी प्रॉब्लम नहीं है तो आप हजार, पाँच सौ, दो हजार, पाँच हजार खर्च करने के कैपेबल हो तो आप कोशिश करो। एक टेस्ट आप सपोज फॉर एग्जांपल एक टेस्ट है तो एक टेस्ट में Paper 1 Paper 2 देते हो तो मैं आपको 650 फॉर एग्जांपल आपको पे करना पड़ेगा paper 1 paper 2 टेस्ट मिला करके। उसके बाद मैं आपकी कॉपी को चेक करता हूँ, उसके बाद मैं आपसे बात करूंगा कि यस आप अभी यहाँ डिजर्व करते हो, इस चीज को कर सकते हो, यहाँ आपकी स्थिति है, आप अपना चाहो तो इस ढंग से सुधार कर सकते हो, आप में ये पोटेंशियल है। अब बोलो कि 650 आप नहीं है तो ऑब्वियसली बात है, फिर किसी, मैंने ऑलरेडी बोला, पहले तो मैं यही बोल रहा हूँ ना, किसी फ्रेंड को पकड़ो और कोई भी सेट लो, उसको लिखो और उससे चेक करवाओ, तो कुछ चीजों को करो, तब आपको पता चलेगा ना कि पहले तो पता चलना चाहिए कि हम कहाँ हैं, कहाँ हम स्थित हैं। जब तक ये हमको पता नहीं होगा कि हम किस जगह पे हैं और हम कितना जानते हैं, कितना हमें आगे जाना है, तो ये नहीं हो सकता है ना कि आप ऐसे ही रैंडम किसी डायरेक्शन में चलोगे। सबसे पहले जो होता है, हम एक ही कदम उठाएं, इट्स बेटर। ये कहते हैं ना कि भले हम दौड़ ना सकें तो चलें, चल ना सकते हैं तो रेंगे। इनफैक्ट पहले ये बोला जाता है कि हम यदि उड़ सकते हो तो उड़ो, उड़ नहीं सकते हो तो दौड़ो, दौड़ नहीं सकते हो तो वॉक करो, और वॉक भी नहीं कर सकते हो तो रेंगो, लेकिन जहां भी चलो मंजिल की ओर चलो। तो जिस डायरेक्शन में यदि मंजिल इस डायरेक्शन में चल रहा है तो इस डायरेक्शन में भले एक एक कदम उठाओ, स्मॉल स्मॉल कदम उठाओ। और एक और प्रश्न अपने से पूछो, यदि आपको इंग्लिश रियल में टफ लगता है तो क्या आप उस एग्जाम को क्वालिफाई करने की क्षमता रख रहे हो जहां हिंदी सिर्फ, यानी कि आपके लैंग्वेज में हिंदी और इनफैक्ट मैं समझता हूं हिंदी और इंग्लिश दो मेजर लैंग्वेज हैं, उसमें से एक आपको कहीं ना कहीं आना चाहिए। तो सपोज हिंदी है तो फॉर एग्जाम्पल यदि आप AssistantCommandant एक डायरेक्टली अपॉइंटेड गैजेटेड ऑफिसर DAGO है, तो डायरेक्टली अपॉइंटेड गैजेटेड ऑफिसर आप AssistantCommandant बनना चाहते हो, तो स्टेट पीसीएस का जो जॉब होता है एक्चुअल में देखा जाए तो पे स्केल वाइज इससे लोअर होता है। तो क्या स्टेट पीसीएस में फाइनल सिलेक्शन हो सकता है आपका? यदि आपको लगता है कि इंग्लिश के कारण हमारा बर्डन हो रहा है तो आप स्टेट पीसीएस का तैयारी कर सकते हो, वहाँ हिंदी में सिर्फ आप सारा चीज लिख सकते हो। इनफैक्ट हिंदी वहाँ कंपलसरी होता है, जो इंग्लिश जानता है भी है उसके लिए हिंदी सपोज जिस स्टेट में, अब पंजाब का दोगे तो पंजाबी वहाँ जरूरी होगा, तमिलनाडु का दोगे तो तमिल आपका इंपॉर्टेंट होगा। लेकिन मैं जब हिंदी की बात है तो हिंदी में तो आप क्या पीसीएस स्टेट पीसीएस का क्वालिफाई कर सकते हो? यदि आपको लगता है कि इंग्लिश के कारण हमारा करियर बर्बाद हो रहा है तो बिलीव मी उसको छोड़ करके आप हिंदी वाले को भी शिफ्ट कर सकते हो। लेकिन अपने आप से इन चीज़ों को देखो। मैं नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें आपको सिलेबस डिकोड करूंगा, सिलेबस जो है उसको हिंदी में समझाने का आपको प्रयत्न करूंगा। फिर उसके बाद बुक लिस्ट भी आपको प्रोवाइड कराऊंगा, जो बुक लिस्ट हिंदी में उसको ऑब्वियसली है, इंग्लिश में मैंने सेम बुक्स जो हैं वो मल्टीपल टाइम प्रोवाइड कराए हुए हैं उसके लिस्ट, लेकिन हिंदी में भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। हिंदी में भी मैं सारे चीज़ों को, सब सब्जेक्ट को मैं डिस्कस कर दूंगा कि ये ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। हिंदी में भी ग्रेजुअली कुछ क्वेश्चंस भी मैं डिस्कस करूंगा आपसे।
Paper 1 और Paper 2 दोनों के क्वेश्चन मैं आपसे हिंदी में डिस्कस करूंगा। कुछ भी क्वेश्चंस क्यूरी है आपका तो आप हमें मैसेज कर सकते हो। Please no call only message. आप eight five two seven one four six four nine eight WhatsApp number या फिर Telegram number seven four zero four nine zero nine six six nine पे आप मैसेज कर सकते हो। जिनको भी लगता है कि हम एटलीस्ट एक टेस्ट देना चाहते हैं तो आप एक टेस्ट दे दो। मैं समझता हूं एक टेस्ट से आपका बहुत ज्यादा नुकसान नहीं होगा। यदि आपको इवन इफ ये लगता है कि नहीं this is not my cup of tea, आप ट्राई कर सकते हो या किसी फ्रेंड्स को आप को। तो इस सीरीज में मैं कई वीडियो बनाऊंगा धीरे धीरे करके। अब देखो एन नंबर ऑफ मेरे पास कुछ कैंडिडेट जितना हो सकता है मैं करने की कोशिश करता हूं। अब टेस्ट हम कंडक्ट करवा रहे हैं, जो पे कर रहे हैं ऑब्वियसली उनके लिए। अब आपको लगता है कि हम रेगुलर कोशिश हम करते हैं कि एक वीडियो कम से कम ओपन में डालें, लेकिन कुछ जो होते हैं फॉर एग्जाम्पल जो पेड वाले हैं, कुछ जो हमसे पर्सनल लंबे समय से जुड़े हुए हैं, तो उनका जो हो पाता है मैं जितना हो सकता है वो करने की कोशिश करता हूँ। Even if I am not getting proper time sometime for myself, लेकिन उस चीज को करता हूँ, ठीक है। तो आप अपने आप से जो कुछ मैंने बोला उसको अपने आप से वो प्रश्न को पूछो। यदि आपको लगता है कि यस आप सूटेड हैं तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज आपके पास विकल्प है। और कुछ प्रश्न जो है अपने से पूछो, दूसरे से ये नहीं, क्योंकि मैं अ, हमेशा बोलता हूँ कि आप सबसे अधिक समय तक किसके साथ रहे हो, तो आप अपने साथ, मैं अब मैं सबसे अधिक टाइम मैं अपने साथ रहा हूँ, मैं अपने साथ हमेशा रहता हूँ। हाँ, अब कुछ ये टाइम है कि स्लीपिंग में है, तो शायद स्लीपिंग में आप ड्रीम देख रहे हो तो शायद आप अपने साथ नहीं हो, लेकिन कहीं ना कहीं उस अनुसार में देखा जाए तो आप अपने साथ ही हो, ठीक है। तो अपने आप से कुछ प्रश्न पूछो। और एक ग्रेजुएट हो करके यदि आपको ये लगता है कि मैं गिव अप कर दूं या नहीं, ये आप रिप्लाई करो तब मैं गिव अप करूंगा या करूंगा, तो बिलीव मी आप डिजर्व नहीं करते हो। हाँ, अब डिजर्व नहीं करते हो इसका मतलब नहीं मैं कह रहा हूं कि आप आ, छोड़ दो, नहीं, आप इस समय डिजर्व नहीं कर रहे हो, लेकिन आप उसमें चेंज कर सकते हो। वो जो कहते हैं ना कि करत करत अभ्यास के जड़ मति होत सुजान, रसरी आवत जात है सिल पर पड़त निशान। तो ये आप करो चीजों को, ठीक है। तो आई होप कि कुछ चीजें आपको क्लियर हुई है, बाकी चीजें हम धीरे धीरे करके करेंगे। Okay, thank you.